केरल में पार्थिय जन्ता पार्टी ने अपना खाता खोला है जहां कहीं दूर दूर तक नहीं दिखते थे दूर दूर तक नहीं दिखते थे उस केरल में कमल खिला है और वहां भी एंडिये की वस्तिती हो गई है इसको भी हमको ध्यान मेरतना चाहिए हमारे वोट शेर बढ़े हैं, हमारे प्रदेशों में वोट के शेर भी बढ़ा है और इसके साथ साथ मैं ये बात और कहना चाहता 2014 में ये बहुत ही अधियासि घर्टा घर्टी थी कि एक गरीब मा का बेटा भारत का प्रण मंत्री बने थे और वो भारत की घुर्बत और भारत के अंदर रहने वाले गरीब लोगों की दुख उसको उन्होंने आत्म साथ किया था वो जानते थे गरीबी क्या है वो जानते थे कि गरीबों का नेट्रतु करने की क्या हुशक्ता है वो जानते थे कि देश को किस तरीके से आगे बहाना है और मुझे यार है कि 2014 में जब NDA की सरकार बनी तो आप में उसमें कहा था मेरी सरकार काओं को, गरीब को, वंचित को, पीडित को, सोशित को, दलित को, महिला को, युवा को किसान को समर्पित रहेगी और उनके विकास के लिए हमकार करेंगी आज हम कौरक के साथ कह सकते हैं कि आज आईुश्मान भारत में पचास करोर लोगों को दुनिया का सबसे बड़ा हेल्थ कवरिग मिल रहा है और उनकी चिंता हुई है तो आजर्णिये प्रणान मंत्री मोदी जी के नित्र तुम्हे हुई है और आगे फ्री जिरो में इस देश का कोई भी नागरेक जो सत्तर साल से उपर का होगा उसको भी आईुश्मान भारत का कारकम से दोड़ा जाएगा इस बात को हमको जाएगा उसी तरीके से चाहे पहनों को गैस का चूला पहुचाना हो गैस का सिलिंडर पहुचाना हो हर घर नल हर घर जल इसकी व्यवस्ता करनी हो हमारे भाईयों को गैनों को बैंक से चोलना हो ये सारे काम पधर मंत्री मोदी जी के नित्रत में हुई और गरीब की चिंता की गई, गरीब की चिंता की गई. मैं यहां यह भी कहना चाहूंगा, कि जब प्रुभान मंत्री जी ने 2014 में बाग दोर सम्हानी थी, तो भारत की अर्थ वर्षता लड़ खड़ा रही थी. भारत की अर्थ व्यवस्ता के साथ साथ बैंकिंग व्यवस्ता ये बिलकुल लड़ खड़ाई हुई थी एक तरीके से ध्या गई थी और भारत देश की अर्थ व्यवस्ता के साथ साथ बैंकिंग व्यवस्ता जब लड़ खड़ाई तो दुनिया में भी हमारी अर्थ व्यवस अर्थ विवस्था को मजबूची दी गए और डैंकिंग विवस्था के बारे में दुनिया ने भी सराहा कि आज भारत एक बजबूच बैंकिंग सिस्टम के साथ ख़़ा है और सबसे बड़ी बात यह है कि 2014 में मोजी जी के नितित्म में सुद्र तरीके से पाथ ही नबर की अर्थ विवस्था है और मोजी 3-0 में तीसरी वार प्रान मंत्री बन रहे है भारत की अर्थ विवस्था तीसरी नबर की होने जा रही है इसको भी हमस्था आख़ए प्रदान मंत्री महोदी जी के नितु तुपे गाओं को मजबूती मिली करीबों को ताकत मिली तलिपों को सम्मान मिला युवाओं की आशाएं और अकांशाओं को पूरा किया महिलाओं को सम्मान दिया और किसानों को मुक्यधारा में लाने का काम किया और वन्चित पीडित लोगों को विश्वास के साथ आगे बढ़ाने का काम किया ये दस साल का परिवतन हम सब लोगों को देखने को मिला है मैं यहां यह भी कहना चाहता हूँ कि विकम कोई विपक्ष नगरात्मक सोच नेगिटिव सोच के साथ काम करता रहा कोई भी सकरात्मक दस साल में कोई भी सकरात्मक योगदान विपक्ष का नहीं रहा और मैं तो यह भी कहूंगा कि अभी भी उनको गुमान है अभी मान है